तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन एयरफोर्स की ओर से भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल Notification है ये भी आउट हो चुका है। साथ में आप देख सकते हैं इसमें आपका फिजिकल टेस्ट होगा, साथ में जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए वो मांगी गई है मैट्रिकुलेशन, यानी कि आपके पास कम से कम दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो एयरफोर्स की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में कि आपको इसमें मंथली सैलरी कितनी मिलेगी, इसके साथ साथ इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए वो मांगी गई है टेंथ पास, यानी कि आपके पास कम से कम दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो। इसके जो Application Form भरे जाएंगे उसको फिल करने के लिए आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी। जे एयरफोर्स की ओर से सीधी भर्ती आ रही है ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन एयरफोर्स की ओर से भर्ती आ रही है इसमें मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको क्या चाहिए होगी अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो। अगर आप M T S multitasking staff, fireman, C M T D या कारपेंटर या कुक की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम मैट्रिकुलेशन पास यानी कि दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही अगर हम कुछ अदर पोस्टर्स जैसा कि लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्टर्स की बात करें तो आपके पास हाई सेकेंडरी पास यानी कि ट्वेल्थ पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही अगर हम स्टोर सुप्रिटेंडेंट की पोस्टर्स की बात करें तो आपके पास कम से कम ग्रेजुएशन या बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसमें भर्ती में जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कुछ इस तरह से होगा। सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट किया जाएगा, डिटेल में आपका मेडिकल एग्जाम किया जाएगा और अगर आप इन सभी टेस्ट में क्वालिफाई कर लेते हैं तो लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस जॉब में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा उसमें मेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया है। सबसे पहले हम हाइट क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो मेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी गई है 165 सेंटीमीटर एंड अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स के बारे में बात करें तो जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी गई है 150 5 सेंटीमीटर। इसके बाद हम बात कर लेते हैं चेस्ट क्राइटेरिया के बारे में, जो ओनली मेल कैंडिडेट्स के लिए है। तो जो नॉर्मल चेस्ट मांगी गई है वो मांगी गई है 81.5 सेंटीमीटर। वही अगर हम एक्सपेंडेबल चेस्ट की बात करें तो 85 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए और जो मिनिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपकी चेस्ट में वो होना चाहिए 5 सेंटीमीटर का। इसके बाद हम इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो स्टार्टिंग डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो है थर्टी ऑफ अक्टूबर 2021 और जो लास्ट डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो है 30 नवंबर 2021, यानी कि 30 नवंबर 2021 तक जो आपके Application Form है वो फिल किए जाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू Notification आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो एयरफोर्स की ओर से भर्ती आ रही है, अभी हम इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको इसमें कौन-कौन सी पोस्ट्स एंड कितनी आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी उस पोस्ट के लिए। तो सबसे पहले मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की पोस्ट है जिसमें 18 वैकेंसी है। सेकंड नंबर पे लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि एलडीसी की 12 वैकेंसी है। कुक की आपको 5 पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी। कारपेंटर की आपको एक वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। स्टोर सुप्रिटेंडेंट की आपको एक पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी। फायरमैन की आपको एक वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। एंड सीएमटीडी यानी कि civilian motor and technical driver की आपको 45 पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी। और कुल मिलाकर अगर हम बात करें जो total vacancy Indian air force की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल 83 वैकेंसी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी 18,000 से लेकर 81,000 तक आपको मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो जो मिनिमम एज मांगी गई है इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है 18 साल, यानी कि आपकी जो एज है वो 18 या 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। वही अगर हम मैक्सिमम एज की बात करें तो आपकी जो एज है वो 25 ईयर्स या 25 ईयर से कम होनी चाहिए। कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि ओबीसी के कैंडिडेट इस भर्ती में 28 ईयर तक अप्लाई कर सकते हैं। वही अगर हम एससी एसटी कैंडिडेट्स के बारे में बात करें तो एससी एसटी के कैंडिडेट्स 30 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप एलिजिबल और अप्लाई करना चाहते हैं इस जॉब में, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, इन डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपके पास date of birth proof certificate होना चाहिए, जैसा कि 10वीं पास की मार्कशीट या आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। सेकंड नंबर पे आपके पास एजुकेशन सर्टिफिकेट में 10वीं 12वीं या ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होनी चाहिए, जिस भर्ती में आप अप्लाई करना चाहते हैं, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपके पास एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ आधार कार्ड या पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए आपके पास लाइट कलर बैकग्राउंड में, साथ ही में आपके पास अपने सिग्नेचर भी होने चाहिए। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं Application Form की फ़ीस के बारे में। तो जो आपका अप्लाई मोड होगा वो ऑफलाइन होगा, आपके ऑफलाइन Application Form फिल किए जाएंगे। और अगर आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी या फीमेल कैंडिडेट्स हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी Application Form को फिल करने के लिए। और अगर आप इस भर्ती का ऑफिशियल Notification पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, Application Form डाउनलोड करना चाहते हैं, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से आके सब चेकआउट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों जो फॉरेस्ट गार्ड की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी छप्पन हज़ार। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए वो मांगी गई है दसवीं पास। आपके पास कम से कम टेंथ पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। Application Form को फिल करने के लिए आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी। जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।